सब लोग मिलकर बिहार से बीजेपी और नितीज जी को हटाने जा रहे हैं जादा समय नहीं बचाए इसके गहरे कारण है बड़े बड़े वाइदे किये जहां जाते हैं मोदी जी कोई न कोई वाइदा कर जाते हैं नितीज जी की भी यादत है कुछ दिन पहले मैं उधारन देना चाहता हूँ कुछ दिन पहले पार्लिमन्ट आउस में बजेट में बड़ा अनॉंस्मेंट हुआ बीजेपी के नेताओं ने कहा एक आसिक निर्न ने लिया है और धड़ा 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 पांच मिनट उन्हें ताली बजाई किसानों के लिए एतिहासिक काम किया मोधी जी यूँ तालीव जा रहे है पता ही क्या यह थी हासिक काम किया हिंदुस्तान के किसानों को सत्रा रुपे दिन के दिये किसान के परिवार के व्यक्ति को साड़े तीन रुपे दिन के नरेंद मोधी जी की सरकार देती है और धड़ा धड़ धड़ा धड़ धड़ा पूरी BJP पूरी BJP पार्लिमन्ट हाॉस में तालिव जाती है अनिलम्बानी को एक व्यक्ति को आप 30,000 क्रोर रुपे देते हो नीरभ मोदी को 35,000 क्रोर रुपे देते हो मैं हूं जोक्षी को 30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 भाई और बेनो आपको लाइन में खड़ा किया आठ बजे रात को मोदी जी टीवी बाते हैं कहते हैं भाई और बेनो पांचसो रुपे का नोट हजार रुपे का नोट मुझे अच्छा नहीं लगा काला धन बदलना है पांचसो गर नहीं चलेगा हजार का नहीं चलेगा इसको मैं रद करूँगा मुझे तो दो हजार रुपे का नोट चाहिए काले धन को सफेद करना है ये मेरे पंदरा बीस मित्र है अरब पती है दो हजार रुपे के नोट की जरूरत है आपको लाइन में खड़ा किया आप से कहते हैं बैंक के सामने खड़े हो महिलाओं से कहते हैं आपका जो पैसा है जो आपने बचा के रखा वो आप बैंक में डालो किसान से कहते हैं खेत में मत जाओ चार-पांच दिन बैंक के सामने खड़े हो बारिश हो धूप हो कुछ भी तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा आप सब को लाइन में खड़ा किया आपके जेब में से पैसा निकालते हैं बिहार की गरीब जनता के जेब में से पैसा निकालते हैं निरभ मोधी, विजे मालिया, ललित मोधी, मेहुल चौकसी, अने लंबानी डाइरेक्ट आपका पैसा उनकी जेब में जाता है दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला नोट बंदी भाईयों और बेहनो मोधी जी कड़े होते हैं कहते हैं काले धन के खिलाफ लड़ाई पंद्रा लाग रुपे आपको मिलेगा हर व्यक्ति को पंद्रा लाग रुपे मिलेगा मिल गया है यहाँ पे कोई जिसको पंद्रा लाग रुपे बेहन के कान में मिले ना अगर किसानों को साड़े तीन रुपे एक परिवार को सत्रा रुपे अपमान किया है आपका अपमान किया है बिहार का हिंदुस्तान के किसान का मध्यप्रदेश देखिए राजस्तान चत्थिसगर देखिए आज कमलनाच जी मुझे बता रहे थे उद्योग पतियों के लिए बीजेपी के सरकार ने मध्यप्रदेश की सरकार ने करोन रुपे कर्जा माव किया मगर किसानों का एक रुपया नहीं माव किया चत्तिस गर्द, राजस्तान, मध्या प्रदेश में एक रुपया नहीं माव किया नरेंद्र मोदी ने एक रुपया नहीं माव किया हमने एलेक्शन में वाइदा किया था पंद्रा लाग का वाइदा नहीं था जूटा खोकला वाइदा नहीं था नरेंद्र मोधी वाला वाइदा नहीं था हमने साफ कहा था देखिए कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी किसानों का कर्जा माफ होगा मध्यप्रदेश में होगा राजिस्तान में होगा 36 गड़ में होगा और कोई भी शक्ती दुनिया की कोई शक्ती इसको रोक नहीं पाएगी बाईयों और बेहनों 10 दिन नहीं लगे कॉंग्रेस पार्टी की सरकाराई कमल नाज जी ने तो 15 मिनट में काम कर दिया बगेल जी ने उनके एक दम बाद एक दिन के अंदर काम कर दिया अशोग गेलोर जी ने दो दिन के अंदर काम कर दिया दो दिन के अंदर कॉंग्रेस की सरकारों ने हर किसान का करजा माफ करके दिखा दिया एक तरब नरेंडर मोधी साड़े तीन लाग करोड रुपे पंद्रा लोगों का माफ करता है हिंदुस्तान का किसान एक के बाद एक हाथ जोर के पगहता है उनसे हमारा भी थोड़ा सा माफ कर दो अरुन जेटली जी कहते है नहीं हमारी पॉलिसी नहीं है हम नहीं करते चलाना है जितना चलाना है चलाओ कोई फ़र्द नहीं पड़ता हम तो सिरफ नेरा मोधी अने लंबानी का करेंगे आपको याद होगा नरेंद्र मोधी का दौरा लगता था कभी फ्रांस जाते हैं कभी अमरीका जाते हैं कभी आस्ट्रेलिया गए एक के बाद एक एक के बाद एक दौरे लग रहे हुआ जाते हैं चले जाते हैं बापस आते हैं अब सचाई पता लगी है बाई यों बहनों ये देखो ये देखो बोलने से पहले धडाम से पहले नारा लगता था पहले नारा लगता था अच्छे दिन जनता कहती थी आएंगे अच्छे दिन जनता कहती थी आएंगे अब नारा सुनिए मोधी जी सुनिए चोकिदार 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 फ्रांस जाता है वहाँ चोरी करवाता है अमरीका जाता है वहाँ आर्म्स डील कराता है चोरी कराता है इंग्लेंड जाता है वहाँ आर्म्स डील करागे चोरी कराता है भाई और मैंनो अनिलंबानी एक लाख हजार करोर रुपय करजा है उस पर एक लाख करोर रुपया तीन बार आप हिंदुस्तान के मजदूरों का रोजगार दे सकते हो उतना पैसा अने लंबानी स्वायम ले गया उठा कि एचेल को कॉंग्रेस पार्टी ने कॉंट्राइक दिया था कॉंग्रेस पार्टी ने फ्रांस की सरकार से साफ कह दिया था देखिए राफाईल हवाई जहाद अच्छा है 126 हवाई जहाद चाहिए 526 करोण रुपे एक हवाई जहाद के लिए देंगे और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेट को कॉंट्राइक मिलेगा हवाई जहाद हिंदुस्तान में बनेगा बिहार के युवाउं को फाइदा होगा करनाटक के युवाउं को फाइदा होगा और इसा के युवाउं को फाइदा होगा उत्तर प्रदेश के युवाउं को फाइदा होगा पूरा मामला त्यार था एक सो चपीस हवाईजाद मिलने थे चोकिदार प्रधान मंत्री बनता है डाइरेक्ट भाईया हवाईजाद में जाता है फ्रांस जैसे आप ही आपने हवाईजाद देखा ऐसे हवाईजाद में नरेंद्र मोदी जी और उनके साथ छोटे से हवाईजाद में अनी लंबानी डाबल फ्रांस में लैंडिंग होती है नरेंद्र मोदी जी सूट पहन के निकलते हैं पहले होलैंड जी से गले लगते हैं गले मिलाते हैं तीन बार फिर कहते हैं होलैंड जी आईए बैठी है मेरे साथ होलैंड जी बैठते हैं कहते हैं देखिए ये 526 क्रोड रुपए छोड़ो हम आपको 1600 क्रोड रुपए देंगे HL को परे करो अनिलम्मानी है उसको आप हवाई जहाज दो क्रोड़ो